Hello everyone, this is Priya and welcome back to my channel Go with Law. तो प्रीवियस वीडियो पे हमने डिस्कस किया था Cognizable और non cognizable offence के बारे में। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है, वहां आप देख सकते हैं। आज के इस छोटे से वीडियो पे हम समझेंगे anticipatory bail के बारे में। तो anticipatory bail जानने से पहले हमें ये जानना होगा कि बेलेबल और नॉन बेलेबल offence क्या है। तो बेलेबल offence जिसमें अक्यूज्ड को बेल मिल सकती है आसानी से, अरेस्ट होने के बाद भी बेलेबल offence में जो अक्यूज्ड पर्सन है वो बेल के लिए अप्लाई कर सकता है और उसको बेल मिल सकती है। नॉन बेलेबल offence जिसमें बेल नहीं मिल सकती है, तो जो anticipatory bail है ये non bailable non bailable offence में ही अप्लाई किया जा सकता है। अगर किसी व्यक्ति ने नॉन बेलेबल offence किया है तभी वो मांग कर सकता है, क्योंकि अगर उसका बेलेबल offence होगा तब तो उसको अप्लाई करने की जरूरत ही नहीं है ना, तब तो वो पुलिस अरेस्ट उसे करेगा, बाद में वो छुटके अपने आप आ सकता है किसी वकील को हायर करके। तो अरेस्ट होने के बाद की जा सकती है अगर उसका ऑफेंस अगर बेलेबल है तो। लेकिन अगर नॉन बेलेबल offence है तो इसमें जो व्यक्ति है वो पहले ही, यानी कि अरेस्ट होने से पहले ही वो अप्लाई कर सकता है anticipatory bail के लिए। तो anticipatory bail का जो प्रोविजन है वो section 438 CrPC में दिया गया है। अगर आप CrPC section 438 को पढ़ते हैं तो वहां इससे रिलेटेड जितने प्रोविजन है वहां आप देख सकते हैं। तो anticipatory bail का मतलब होता है प्री arrest bail. ये व्यक्ति तब करता है जब उसके मन में डर रहता है, एप्रीहेंशन ऑफ डेंजर या एप्रीहेंशन ऑफ अरेस्ट का डर रहता है कि हाँ भाई उसको कोई अरेस्ट करने वाला है या उसने क्राइम किया है, तो उसके मन में ये क्वेश्चन आता है कि मैं अरेस्ट हो सकता हूँ, संभावना है। तब वो इस सिचुएशन में क्या करता है, तब वो अप्लाई कर सकता है कोर्ट में anticipatory bail को लेके। अब कौन से कोर्ट में अप्लाई कर सकता है ये बात ध्यान देने वाली है। देखिए इसमें Session court और High court है। अगर Session court में अगर आप अप्लाई करते हैं तो Session court मान लीजिए अगर रिजेक्ट करता है आपके उस एप्लीकेशन को, तब High court में आप कर सकते हैं और तब High court से आसानी से आपको बेल मिल सकती है। और ये बेल देने से पहले क्या होता है, जो कोर्ट ऑफ law है वो कुछ रूल्स इम्पोज करते हैं अक्यूज्ड पे, जैसे कि जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर की जो टीम है उनके साथ अक्यूज्ड कोऑपरेट करेगा, जो विटनेसेस है उसको डराएगा नहीं, धमकाएगा नहीं, फिर जब जब वो कोर्ट में उसको बुलाएगा वो हाजिर होगा। तो ऐसे कुछ रूल्स है जो इम्पोज किया जाता है अक्यूज्ड पर्सन पे, और कोर्ट इसको कभी भी रिजेक्ट कर सकती है। कोर्ट इसको कब रिजेक्ट करेगी, जब जो रूल्स इम्पोज किया गया है अक्यूज्ड पे, अगर अक्यूज्ड पर्सन उसका वायलेशन करे, उसको वायलेट करे, मिसबिहेव करे, विटनेसेस को तोड़ फोड़ करे, छेड़छाड़ करे, विटनेसेस के कान भर दे कि तुम मेरे खिलाफ गवाही मत देना, ऐसा कुछ करे, या फिर जो ऑफेंस उसने कमिट किया है वो ऑफेंस अगर वो दोबारा करे, तो इस केसेस में क्या होता है, जो कोर्ट है उसके इस बेल को रिजेक्ट कर सकती है।
तो ये कुछ हमारे खास प्रोविजंस हैं anticipatory bail को लेके। इसमें एक बात और ध्यान देने वाली है कि जो anticipatory bail का जो प्रोसीड्योर्स है वो 15 टू 30 डेज लग जाता है। 30 डेज के अंदर अंदर आपको बेल मिल सकती है anticipatory bail. और इसमें एक और एक बात है कि जो पुलिस की जो राइट्स है, इन्वेस्टिगेशन का जो राइट होता है पुलिस का, उस पर कोई हैम्पर नहीं होता है। मान लीजिए कोर्ट में, कोर्ट अगर anticipatory bail ग्रांट कर चुका है एक्यूज्ड को, तो वो उसका जो इन्वेस्टिगेशन का जो भी राइट्स है पुलिस का, पुलिस उसको कंटिन्यू कर सकती है, उसमें कोई दखल अंदाजी नहीं होगी। तो ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस थे anticipatory bail को लेके। अगर आपके मन में कोई डाउट है, कोई क्वेरीज है, तो मुझे comment section पे जरूर बताना। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करो और शेयर कर देना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। साथ ही साथ बेल आइकन को टैप कर दीजिएगा ताकि जो भी नोटिफिकेशन है मेरे वीडियो की वो आप तक पहुंच जाए। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नए टॉपिक के साथ। Bye bye.